जय हिंद जय हिंद साथियों, welcome back. आप सभी लोग देख रहे हैं samadhanstudy. आप लोग जो है काफ़ी बच्चे जो है कमेंट्स कर पा रहे हैं, जैसे कि मैं स्क्रीन पर देख रहा हूँ, जैसे कि आप सभी के कमेंट्स आ रहे हैं कि सर PNST जो सेकंड राउंड हो रहा है तो उसमें जो है, ठीक है, आपका ये सेकंड राउंड तो हो रहा है, अब इसमें जो है कितने नंबर वाले काउंसलिंग में भाग ले, इस इसके लिए बच्चे बहुत कमेंट्स कर रहे हैं कि सर हमारे 50 मार्क्स हैं, हमारे 60 मार्क्स हैं, तो क्या हमारा सिलेक्शन होगा या नहीं होगा। तो ये वीडियो उन्हीं बच्चों के लिए है जिनके मार्क्स कम हैं और जि-, जिन्हें जानना है कि कितने मार्क्स तक जो है सेकंड जो है राउंड जाने वाला है। और गाइस अच्छी बात यह है कि आपका जो सेकंड राउंड है ये आपका S C, S T, O B C, general, E W S वाले सीटों में 145 सीटें बंटने वाली है, ठीक है। तो इसमें ओबीसी वाले भी कई कैंडिडेट होंगे, एससी, एसटी, मतलब हर कैटेगरीज के स्टूडेंट इसमें मौजूद होने वाले हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करता हूँ। इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि आपका जो है कितने मार्क्स तक आप लोग इसमें काउंसलिंग कर सकते हैं। तो चलिएगा वीडियो स्टार्ट करते करते सबसे पहले। और आप लोग पहली बार अगर samadhanstudy पर आए हैं तो पहले तो जाकर जल्दी से जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको पल पल के अपडेट samadhanstudy प्रोवाइड कर रहा है, तो आपको ऑफिशियली जानकारी में प्रोवाइड करते रहते हो, ठीक है। और काफ़ी बच्चे जो है जुड़े हुए हैं और काफ़ी बच्चों को इससे लाभ भी हो चुका है। चलिए देखिए, मैं आपको बता दूंगा इस ये तो फ्रंट पेज है PNST का, तो यहाँ पर मैं आपको सभी को ध्यानपूर्वक बताना है, ठीक है, आपको ध्यानपूर्वक सुनना है। देखिए बच्चे बोल रहे हैं सर हमारे 60 मार्क्स हैं, हमारे कितने मार्क्स हैं, तो मैं ऑल ओवर आपको बता दूं, अभी ऑफिशियल कट ऑफ नहीं आया है। ऑफिशियल कट ऑफ जब अलॉटमेंट लेटर आता है ना गाइस तभी आता है। चलिए मैं आपको वो भी बता देता हूँ, यहाँ पर शेड्यूल भी डल चुका है ना, आपको देखिए अलॉटमेंट लेटर कब आएगा और आपकी 16 तारीख लास्ट डेट है, तो कृपया करके आप लोग जल्दी से जल्दी अब काउंसलिंग करवा लीजिए। ओके गाइस, ये शेड्यूल है आपका, शेड्यूल मैं आपके सामने बता देता हूँ क्या शेड्यूल है एक बार मैं पुनः। ओके ये देखिए शेड्यूल है आपका, 16 फरवरी आपकी लास्ट डेट है, 18 को आपका अलॉटमेंट लेटर जारी होगा और आप लोग प्रिंट आउट करके 2 मार्च से लेकर 8 मार्च तक अपना एडमिशन करवा सकते हैं। अब देखिए मैं सभी को बता दूँ गाइस, यहाँ पर ध्यानपूर्वक सुनना है आप लोगों को। अगर आपके, क्योंकि अभी जो जो लिस्ट आई थी, ठीक है गाइस, रिमेनिंग लिस्ट के अकॉर्डिंग मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है, ऑफिशियली नहीं आया, मैं पहले ही बता दूँ आपको, काफ़ी बच्चे बोल रहे हैं ना 60 प्लस मार्क्स हैं, ठीक है। अगर 60 प्लस मार्क्स जनरल और ओबीसी वाले कैंडिडेट के हैं तो वो बिल्कुल जो है इस जो है चॉइस फिलिंग करवा सकता है, ठीक है। ध्यानपूर्वक सुनिएगा क्योंकि आपको अमाउंट भी लग रहा है, ठीक है, 300 रुपये अमाउंट लग रहा है। काफ़ी बच्चे कमेंट्स कर रहे थे कि अमाउंट के लिए भी वीडियो बनाइए, तो थ्री जो है तीन सौ रुपये, थ्री हंड्रेड रुपीज़ पर कैंडिडेट इसमें चार्जेस लग रहा है। इसलिए बता दूंगा अगर आप लोग ओबीसी और जनरल से है तो फिफ्टी, सिक्सटी जो है प्लस पर आप लोग जो है चॉइस फिलिंग करवा सकते हैं। और आप अगर एससी, एसटी और ईडब्ल्यूएस के कैंडिडेट तो 50 प्लस पर आप जो है काउंसलिंग करवा सकते हैं, ठीक है।
क्योंकि आपको भी पता है 145 सीटें हैं, जिसमें से बेनिफिट आपको एस सी एस टी वालों को कम पर भी मिलता है, ये तो आपको ऑब्वियसली पता है गाइस, क्योंकि 60 मार्क्स जो है इसके पिछले वाले जो फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग में 62 या 60 मार्क्स आया था किसका, ओबीसी आपका एससी और आपके एसटी वाले स्टूडेंट का। तो इसलिए इसीलिए ये वीडियो बनाना आपके लिए आवश्यक था, क्योंकि हम जो है, क्योंकि काफ़ी बच्चे जो है गाइस 45 और 40 मार्क्स रहने पर भी चॉइस फिलिंग कराती है। गवर्नमेंट को पैसा क्यों दे, हम तैयारी क्यों ना करें, इसलिए ये वीडियो आपके लिए आवश्यक है। क्यों मैं यही चाहता हूँ कि आपका एक रुपये भी खर्च ना हो, ठीक है। मेरा एक ही मोटो है कि आपका जितना बचत में काम हो उतना बचत में मैं काम करवाऊंगा, डॉक्यूमेंट से रिलेटेड भी वीडियो बनाऊंगा आपके लिए, ठीक है। और आपके पास कॉलेज की कितनी फीस लग रही है उसके बारे में वीडियो बनाऊंगा, तो आपको पूरी ए से लेकर जेड तक samadhanstudy में जानकारी मिलने वाली है। तो आप लोग समझ चुके होंगे मैं क्या करना चाह रहा हूँ गाइस। और देखिए, हताश निराश नहीं होना है, आपको अपनी मेहनत जारी रखना है। अभी अप्रैल में आपके पुनः फॉर्म आने वाले हैं, ठीक है, तो आपको मेहनत करते रहना है, ठीक है। तो मैंने बता चुका है 60 प्लस अगर आपके मार्क्स है, 60 मार्क्स है एससी आपके जो ओबीसी वाले कैंडिडेट है, आपके जनरल वाले कैंडिडेट है, उसके बाद अगर 50 प्लस मार्क्स है आपके कौन से सर जी S C S T E W S वाले हैं, तो वो बेशक जो है काउंसलिंग जो काउंसलिंग रजिस्ट्रेशन और चॉइस फिलिंग करवा सकता है, ठीक है। इस बाकी का बाद में हम लोग देख लेंगे क्या किस किस स्टूडेंट का नाम आता है, क्योंकि आ, कुछ जो है आपके आशा कार्यकर्ता वाले भी सीटें हैं, तो वो बची वाली सीटें इस बार पूरी फिल होने वाली है, ठीक है। इसके बाद कोई भी राउंड नहीं होगा। तो जो जिन साथियों ने अभी भी फर्स्ट राउंड में भी नहीं करवाया था वो अब आज जाके जल्दी से जल्दी करवा लीजिएगा, ठीक है गाइस। और कुछ जानकारी अगर कुछ चाहते हैं आप लोग कि और कुछ आपको चाहिए किसी वीडियो, तो कमेंट्स बॉक्स से आपके लिए आप लोग पर प्रॉपरली कमेंट्स करते रहिएगा, मैं आपके लिए वीडियो बनाते रहूँगा। तो मिलते गाइस नेक्स्ट अपडेट के साथ नेक्स्ट वीडियो में। शेयर जरूर करना है, अगर अच्छा जानकारी लगी होगी तो लाइक जरूर करना है। चलिए, जय हिंद, नमस्ते।